नमस्कार, एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है Pariksha World के इस यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, यूपी जीके का हम रिवीजन कर रहे हैं। कल हमने उत्तर प्रदेश जीके का एक वीडियो डाला जिसमें हमने उत्तर प्रदेश की प्रमुख नदियों, झीलें, बैराज और बांध को कवर किया था। उस वीडियो को आप एक बार प्लीज़ देख लीजिएगा। यूपी जीके का वह बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो है। मिक्स वाली जो प्लेलिस्ट है उसमें मैंने उसको डाल दिया है। तथा आज हम देखेंगे प्रमुख मेले और महोत्सव को। ये वीडियो पहले मैंने आपको पढ़ाया हुआ है, बस हम यहाँ पे रिवीजन कर रहे हैं। तो रिवीजन के तौर पर इस वीडियो को आप जरूर देख लीजिएगा। यूपी जीके का यह स्पेशल वीडियो है, पार्ट टू इसका। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो प्रमुख मेले और महोत्सव का यहाँ पे हम कवर करेंगे फटाक से। तो सबसे पहले हम देखेंगे उत्तर प्रदेश के प्रमुख मेले। प्रमुख मेले को देखने से पहले दो बेसिक पॉइंट मैं आपको बता दूं कि सबसे ज़्यादा जो मेले हैं उत्तर प्रदेश में कहाँ पर लगते हैं। तो आप याद कर लीजिएगा, उत्तर प्रदेश में सबसे ज़्यादा मेला आपको मथुरा में लगेगा, लगता है, और सबसे कम जो मेला है आपका पीलीभीत में लगता है। तो ये दो बेसिक जानकारी आपको पता होनी चाहिए, आपसे पूछी जा सकती है। तो पीलीभीत में सबसे कम मेला लगता है और आपका मथुरा में जो है सबसे ज़्यादा मेला लगता है उत्तर प्रदेश में। तो ये फैक्ट आपको याद रखना है, इंपॉर्टेंट है। इसके बाद चलिए मेलों को देख लेते हैं, इंपॉर्टेंट मेले कौन-कौन से उत्तर प्रदेश के। तो यहाँ पे जैसा कि मैं जैसा कि मैंने आपको बताया, प्रदेश में सर्वाधिक व सबसे कम मेला, सर्वाधिक मेला आपको मथुरा में लगता है और सबसे जो कम मेला है वो पीलीभीत में लगता है। तो ये बेसिक जानकारी आपको याद रखनी है। महाकुंभ, विश्व का जो सबसे बड़ा मेला है महाकुंभ, यह प्रयागराज में लगता है। महाकुंभ आपका प्रत्येक बारह वर्ष में आपका महाकुंभ होता है, तो इसके बारे में आपको याद रखना है। महाकुंभ की यहाँ पे हम बात करें तो प्रत्येक बारह वर्ष में आपका महाकुंभ होता है। इसके बाद माघ मेले की हम बात करें तो माघ मेला आपका प्रयागराज में लगता है, इंपॉर्टेंट है, डायरेक्टली आपसे पूछा जा सकता है। तो माघ मेला आपका प्रयागराज में लगता है। इसके बाद ककोरा, ककोरा मेला रुहेलखंड का मिनी कुंभ इसको कहा जाता है और आपका बदायूं में लगता है। तो इसके बारे में आपको याद रखना है, जो ककोरा मेला है जिसको हम रुहेलखंड का आ, मिनी कुंभ के नाम से जानते हैं, तो यह आपका कहाँ पर लगता है? तो यह आपका लगता है बदायूं में। तो इसके बारे में आपको याद रखना है, इंपॉर्टेंट है। इसके बाद बटेश्वर मेला, पशु मेला यह होता होता है आपका आगरा में लगता है। सरधना मेला आपका सरधना मेरठ में लगता है, इंपॉर्टेंट है। जो आपका सरधना मेला है आपका कहाँ पर लगता है? तो सरधना नामक जगह है, कहाँ पर? मेरठ में, यहीं पे आपको देखने को मिलेगा सरधना मेला। तो इसके बारे में आपको याद रखना है, सुपर इंपॉर्टेंट यह मेला है, बहुत बड़े एग्जाम में सरधना मेला के बारे में पूछा भी गया है। और नौचंदी मेला आपका लगता है मेरठ में, आप याद कर लीजिएगा। नौचंदी मेला आपका कहाँ पर लगता है? तो यह आपका लगता है मेरठ में। और ददरी मेला, यह भी एक आपका पशु मेला होता है ददरी मेला, और यह आपका लगता है बलिया में। तो इसके बारे में आपको याद रखना है, ददरी पशु मेला आपका कहाँ पर लगता है? तो ददरी पशु मेला आपका बलिया में लगता है। दो पशु मेले इंपॉर्टेंट है, एक तो आपका हो गया बटेश्वर पशु मेला जो कि आगरा में लगता है, और एक आपका पशु मेला होता है ददरी पशु मेला जो कि आपका बलिया में लगता है। इंपॉर्टेंट है, डायरेक्टली आपसे पूछा जा सकता है।
इसके बाद अगला पशु और मेला आपके सामने रामनगरिया मेला आपका फर्रुखाबाद में लगता है, राम नगरिया मेला। इसके बाद ध्रुपद मेला आपका वृंदावन व वाराणसी में लगता है ध्रुपद मेला। तो इसके बारे में आपको याद रखना है, वृंदावन में भी लगता है आपका ध्रुपद मेला और उसके बाद आपका वाराणसी में भी ध्रुपद मेला लगता है। इसके बाद आपका सिकरी मेला कहाँ पर लगता है, इंपॉर्टेंट है, तो सिकरी मेला आपका मोदीनगर गाजियाबाद में लगता है, आप याद कर लीजिएगा। बसंत का नौचंदी मेला, आप याद कर लीजिएगा, यहाँ पे बसंत का नौचंदी मेला की हम बात कर रहे हैं, तो यह आपका लगता है यहाँ पे आपका हो जाएगा लखनऊ में बसंत का नौचंदी मेला लगता है। कंस वध मेला आपका हमीरपुर में लगता है। गढ़ गंगा मेला कार्तिक पूर्णिमा का यह होता है आपका गढ़ मुक्तेश्वर हापुड़ में लगता है। कंस मेला आपका मथुरा व फतेहपुर सिकरी में लगता है। कंस मेला जो होता है ना आपका, यह मथुरा और फतेहपुर सिकरी में देखने को मिलेगा, तो इसके बारे में आपको याद रखना इंपॉर्टेंट है। इसके बाद आपका हरिदास जयंती मेला वृंदावन में लगता है। देवा शरीफ मेला आपका बाराबंकी में लगता है, इंपॉर्टेंट है, देवा शरीफ मेला आपका बाराबंकी में लगता है। और श्री श्रृंगी रामपुर मेला, मनक्कापुर मेला ये आपका फर्रुखाबाद में लगता है। श्रृंगी रामपुर मेला और आपका जो मनकापुर मेला है ये दोनों आपका फर्रुखाबाद में लगता है, तो इसके बारे में आपको याद रखना है, इंपॉर्टेंट है। इसके बाद आपका सैयद सलार मेला कहाँ पर लगता है, बहराइच में लगता है, सुपर इंपॉर्टेंट है। कालिंजर मेला आपका बांदा में लगता है। कजरी मेला आपका महोबा में लगता है, कजरी मेला आपका महोबा में लगता है। इसके बाद आपका देवी पाटन का मेला कहाँ पर लगता है, बलरामपुर में आपका देवी पाटन का मेला लगता है, इंपॉर्टेंट है बलरामपुर, ये लोकेशन आपके लिए इंपॉर्टेंट है। इसके बाद श्रावणी मेला आपका फर्रुखाबाद के संकीसा नामक जगह पर लगता है, आप याद कर लीजिएगा जो श्रावणी मेला होता है वो फर्रुखाबाद में एक जगह है संकीसा, यहीं पर लगता है, तो इसके बारे में आपको याद रखना है। नकटैया मेला आपका चंदगंज वाराणसी में लगता है और रथ यात्रा मेला भी आपका वाराणसी में लगता है। गोविंद साहब मेला आपका अंबेडकर नगर में लगता है। खिचड़ी मेला आपका कहाँ पर लगता है, तो गोरखपुर में आपका खिचड़ी मेला लगता है, तो इसको आप याद कर लीजिएगा, गोरखपुर में आपका खिचड़ी मेला लगता है, सुपर इंपॉर्टेंट है। इसके बाद आपका सोरो मेला कहाँ पर लगता है, कासगंज में लगता है। देव छठ मेला आपका दाऊजी मथुरा में लगता है। परिक्र-, परिक्रमा मेला आपका नैमिषारण्य सीतापुर में लगता है। तिगरी मेला आपका अमरोहा में लगता है। शाकंभरी देवी मेला आपका कहाँ पर लगता है, तो सहारनपुर में आपका लगता है शाकंभरी देवी मेला। तो इंपॉर्टेंट है, डायरेक्टली आपसे पूछा जा सकता है, तो इसके बारे में आपको याद रखना है। किसकी यहाँ पे हम बात कर रहे हैं, तो यहाँ पे शाकंभरी देवी मेला की बात कर रहे हैं, आपका सहारनपुर में लगता है, इंपॉर्टेंट है। इसके बाद आपका यहाँ पे आपके इंपॉर्टेंट मेले ख़त्म हो गए हैं। अब हम देखेंगे यहाँ पे उत्तर प्रदेश के इम्पॉर्टेंट महोत्सव जो भी बन सकते हैं उनको। तो ताज महोत्सव आपका होता है आगरा में, आप याद कर लीजिएगा प्रतिवर्ष ताज महोत्सव का आयोजन कहाँ पर किया जाता है, तो आगरा में किया जाता है। सुलह कुल महोत्सव, इसको हम हिंदू मुस्लिम एकता का प्रतीक भी कहते हैं, और राम बारात उत्सव, ये दोनों आपके आगरा में निकलते हैं, तो इसके बारे में आपको याद रखना है। सुलह कुल महोत्सव आपका कहाँ पर होता है, तो आगरा में होता है। इसके अलावा राम बारात उत्सव भी आगरा में ही देखने को मिलता है, तथा सुलह कुल उत्सव महोत्सव जो होता है हिंदू मुस्लिम एकता का प्रतीक इसको माना जाता है, इसको आप याद कर लीजिएगा। इसके बाद देव दीपावली उत्सव आपका वाराणसी में लगता है। अखिल भारतीय व्यास समारोह भी आपका वाराणसी में ही होता है। गंगा महोत्सव आपका वाराणसी और प्रयागराज दोनों में होता है। गंगा महोत्सव जो आपका होता है यह वाराणसी और प्रयागराज दोनों में होता है। इसके बाद बिठुर गंगा महोत्सव आपका कानपुर में होता है, इंपॉर्टेंट है। सैफई महोत्सव कहाँ पर होता है, तो सैफई महोत्सव आपका सैफई जो जगह है आपकी इटावा में, वहाँ पर देखने को मिलता है। त्रिवेणी महोत्सव प्रयागराज में होता है, तो आप इसे याद कर लीजिएगा। फरवरी माह में प्रयागराज स्थित ब्लू बोट क्लब में जो है आपको त्रिवेणी उत्सव देखने को मिलेगा, तो इसके बारे में आपको याद रखना है। लठमार होलिकोत्सव कहाँ पर होता है, तो आपका जो लठमार होलिकोत्सव यह आपका बरसना मथुरा में होता है, याद कर लीजिएगा। सरधना महोत्सव आपका मेरठ में होता है, इंपॉर्टेंट है। जो सरधना महोत्सव होता है यह कहाँ पर होता है, तो यह आपका मेरठ में होता है, इंपॉर्टेंट है। इसके बाद आपका अमीर खुसरो महोत्सव कहाँ पर होता है, तो अमीर खुसरो महोत्सव आपका कासगंज पटियाली में होता है, कासगंज आप याद कर लीजिए। शॉपिंग फेस्टिवल आपका नोएडा में होता है। <coughs> शॉपिंग फेस्टिवल आपका कहाँ पर होता है, तो शॉपिंग फेस्टिवल आपका नोएडा में होता है, इंपॉर्टेंट है। इसके बाद कंपिल्य उत्सव जैन मंदिरों में आपका काम्पिल, इसको कंपिल्य ने काम्पिल्य बोलते हैं, तो यह कहाँ पर होता है, तो यह आपका फर्रुखाबाद में होता है। कजरी महोत्सव आपका मिर्जापुर में होता है। सोन महोत्सव आपका कहाँ पर होता है, तो सोनभद्र में आपका सोन महोत्सव होता है, तो इसके बारे में आपको याद रखना इंपॉर्टेंट है। इसके बाद एक कल्कि महोत्सव भी होता है, तो कल्कि महोत्सव कहाँ पर होता है, तो कल्कि इस प्रकार से लिखा जाएगा कल्कि आपका, तो कल्कि महोत्सव आपका होता है संभल में, कहाँ पर, तो संभल डिस्ट्रिक्ट में आपको मिलेगा कल्कि महोत्सव, तो इसके बारे में आपको याद रखना है, इंपॉर्टेंट है। इसके बाद कुछ और महोत्सव छूट गया है तो उसको भी देख लेते हैं। तो यहाँ पे सभी महोत्सव को हमने, एक कबीर महोत्सव है, तो कबीर महोत्सव आपका मिलेगा मगहर में, तो इसको आपको याद रखना है, कबीर महोत्सव मगहर में इसका आयोजन किया जाता है, तो इसके बारे में आपको याद रखना है। और बिठूर गंगा महोत्सव को तो हमने देख लिया है, आपका कानपुर में होता है बिठूर गंगा महोत्सव। तो यहाँ पे दो इंपॉर्टेंट टॉपिक छोटे से थे जिनको हमने यहाँ पे कवर कर लिया है, उत्तर प्रदेश के प्रमुख मेले और उत्तर प्रदेश के प्रमुख वार्षिक उत्सव, उनको हमने यहाँ पे कवर कर लिया है। I hope ये वीडियो आपको पसंद आएगा। तो इसी तरह से छोटे-छोटे वीडियो में आपको पूरा रिवीजन करवा दिया जाएगा यूपी स्पेशल का। तो आज के लिए बस इतना ही। Thank you, thanks for watching, thank you.